तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं कि क्यों कुछ बड़े YouTubers इस प्लेटफॉर्म को छोड़ने की सोच रहे हैं। जहां गाइस अगर आप वेस्टर्न यूट्यूब कम्युनिटी से थोड़ा सा भी कनेक्टेड हो तो शायद आप लोग ने सुना होगा एंड देखा होगा कि लास्ट फ्यू वीक से कुछ बड़े एंड OG YouTubers इस प्लेटफॉर्म को छोड़ रहे हैं या फिर छोड़ने की अनाउंसमेंट दे रहे हैं। जैसे कि कल ही मैंने आप लोग को बताया था matpat ने एक वीडियो रिलीज किया, फिर फ्यू डेज अगो मैंने आप लोग को tom scott के बारे में भी बताया था कि वो भी छोड़ेंगे यूट्यूब को। Then एक और बड़े youtuber मीट कैनियन भी एक वीडियो अपलोड किए थे कि वो भी कुछ टाइम के लिए ब्रेक ले रहे हैं। एंड या मोस्टली यहाँ पर सीन क्या हो रहा है कि ये जो YouTubers है वो 10-15 साल से यूट्यूब करते हुए आ रहे हैं and they are retiring from doing YouTube. वो लोग क्विट नहीं कर रहे हैं। लाइक कुछ YouTubers को क्विट करना पड़ता है अपने करियर को due to some personal reasons and सबके अलग रीजंस होते हैं। बट यहाँ पर ये YouTubers जो है वो लोग retire कर रहे हैं, मतलब अपने मन से जा रहे हैं। तो इतने सारे लोगों के अनाउंसमेंट्स के बाद अब कुछ और भी OG YouTubers जैसे कि jacksepticeye भी ये ट्वीट कर दिए हैं, MatPat's video made me realise that I have also been doing YouTube for a literal third of my life, saying कि भाई matpat के वीडियो के बाद मैंने रियलाइज किया कि वन थर्ड ऑफ my life मैं यूट्यूब ही किया हूं। जिस पर मिस्टर बीस्ट कहे कि I have also been doing YouTube for 60% plus of my life, I can barely remember the pre YouTube days. ksi भी कहे half of my life lol, and Vikkstar भी बोले I have been doing it over half of mine. इसके बाद मार्कीज ब्राउनली एमकेबीएचडी भी अलग से एक ट्वीट किए, being sad at first about YouTube legends retiring, then being happy that it's even possible, saying कि भाई यूट्यूब लेजेंड्स को retire करते हुए देखकर थोड़ा खराब जरूर लग रहा है, बट ये देखकर भी अच्छा लग रहा है कि retire करना भी एक ऑप्शन है इस करियर में। तो अब इन YouTubers के फैंस लोग पूरा डर गए यार, ये लोग रिटायरमेंट की क्यों बात कर रहे हैं। सब लोग ऐसे कमेंट्स कर रहे हैं, don't you dare, please don't leave, don't even think about it. So anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं carryminati and technical guruji के बारे में। तो carryminati finally technical guruji से रियल लाइफ में मिले एंड वो उनको थोड़ा सा ट्रोल किए। जी हाँ, वो अपने पैरोडी वीडियो वाला रेफरेंस दिए थे एंड आप खुद देख लो वो लोग क्या बात किए।
भाई इस इंसान ने ना ठेका ले रखा हम सबको गरीब साबित करने का। ये क्या, क्या है ये? ये घड़ी है, ये टाइम चेंज करती है, ये टाइम बदलती है। ये देख लो, हमारे वक्त नहीं बदल रहे हैं, गुरुजी के वक्त पे वक्त बदलते चले जा रहे हैं। पहले चांद और मार्स था, अब ये क्या, क्या है, क्या ये इसमें, ये क्या है?
ये बोलते हैं कुछ और याद आ गया।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं bhuvan bam के बारे में। तो रिपोर्ट्स के हिसाब से bhuvan bam 11 करोड़ का बंगलो खरीद लिए। जहां कल ही bhuvan bam से रिलेटेड कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आने लगे कि वो साउथ दिल्ली में 11 करोड़ का बंगलो खरीद लिए एंड यहां पर लिखा है कि वो ऑलरेडी एक स्टैम्प ड्यूटी ऑफ 77 लाख पे कर चुके हैं on the deal and according to the documents इस बंगलो का total area is about 2200 square feet. So if this is true, many many congratulations to him for this. But yeah talking about bhuvan bam, तो क्या उनके Taaza Khabar Season 2 का शूटिंग स्टार्ट हो गया है? वेल, कुछ दिनों पहले मैंने आप लोगों को bhuvan bam के तरफ से ये वाला स्टोरी दिखाया था जहां पर उन्होंने बोला था you are not ready for this and नीचे वो स्क्रिप्टिंग कर रहे थे ऑफ Taaza Khabar Season 2 एपिसोड 1। तो फिर इसके बाद कल वो अपने इंस्टाग्राम में ये स्टोरी अपलोड किए वस्या मोड ऑन एंड फिर उनके मैनेजर रोहित राज भी ये स्टोरी अपलोड किए थे right before the storms at the rate bb ki vines productions.
तो ये सब देख के तो लग रहा है यार ताजा खबर सीजन टू का प्रिपरेशन चालू हो चुका है। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं रजत पवार के बारे में। तो क्या रजत पवार के अगेंस्ट एक लड़की कंप्लेंट फाइल करने वाली है? वेल गाइस ये पूरा स्टोरी स्टार्ट कैसे हुआ मैं आप लोगों को बताता हूँ। बेसिकली रजत पवार कुछ दिनों पहले अपने इंस्टाग्राम में एक रील अपलोड किए थे।
मुझे आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प चाहिए। मेरे मम्मी पापा भी ट्रेन में ट्रेवल कर रहे हैं और उन लोगों को एक मतलब यंगस्टर्स का ग्रुप है, बहुत परेशान कर रहा है। अभी ये वीडियो देख लो कैसे परेशान कर रहा है।
आगे वाली आंटी जी मना कर रही है, क्या करें फिर? है जी, कॉम्प्रोमाइज कर लो।
तो ये जो लड़की है बहुत ज्यादा बदतमीज है। मैं चाहता हूँ एटलीस्ट कुछ नहीं तो ये वीडियो उसके मम्मी पापा तक पहुंचाओ कि उसको भी फील हो कि कभी अगर उसके मम्मी पापा के साथ ऐसे कोई बदतमीजी करे तो कैसा फील हो। एक तो इतनी जोर जोर से गाने बजा रहे हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट में, तुम्हें इतना ही ऐश करने का शौक है तो अपनी पर्सनल कार से जाओ, और उसके बाद कोई मना करने आ रहा है तो तुम बदतमीजी कर रहे हो उससे।
Now apparently जैसे ये वाला रील अपलोड हुआ कुछ दिनों के अंदर वो लड़की के फैमिली तक ये वीडियो पहुंच गया। एंड फिर रजत पवार इससे रिलेटेड एक अपडेट देते हुए स्टोरी में कहे कि वो लोग कंप्लेंट करने की धमकी दे रहे हैं। आप खुद देख लीजिए।
हेलो, हाँ बेटा, तूने जो गलती करी है ना इसके लिए बेटा सॉरी बोलनी पड़ेगी तुझे, नहीं तो, तो हम तो पुलिस कंप्लेन करेंगे जो भी हमारे से होगा। और हमारी बेटी गई थी गेम के लिए नेशनल के लिए गुजरात, ठीक है, और हम वहां से जो भी कोच वगैरह हैं हमारे उन सब के थ्रू हम तेरे खिलाफ अब कंप्लेन करेंगे, ठीक है। अब तू सॉरी बोल के वीडियो बना के डाल चाहे कैसे डाल, तुझे माफी तो हमारे से हमारे बच्चे से मांगनी ही पड़ेगी।
सो या इसके बाद उनको जवाब देते हुए रजत पवार ये कहे,
भाई भरोसा ही उठ गया दुनियादारी से। मतलब तुम ऑडेसिटी देखो इंसान की, पहले लड़की करती है गाने बजाती है ट्रेन में खतरनाक, फिर करती है मेरी मम्मी से बदतमीजी, फिर भाई आता है और वो कहता है केस करेंगे। क्या केस करोगे? पुलिस में आके क्या बोलोगे कि भाई ये हमारी बेटी तेज तेज गाने बजा रही थी जो अलाउड नहीं है, फिर आंटी ने आके मना किया जो अच्छा किया, फिर हमारी बहन ने बदतमीजी करी क्या पता क्यों, पर पकड़ लो तुम जाके, इसने वीडियो डाल दिया। अरे यार, और ऊपर से फिर मैसेज में आके कहता है कि कार की क्या बात कर रहा था, तेरे खानदान में उतनी कार नहीं होगी जितनी मेरे अकेले के पास है। भाई तू पैसे मत बता मुझे, मैंने वीडियो पैसे देखने के लिए नहीं डाली, मुझे तुम्हारे संस्कार देखने जो कि दिख ही नहीं रहे दोनों बहन भाई में मुझे। और ऊपर से इस इंसान का दिमाग कहाँ है मेरे को समझ नहीं आता। मुझसे कहता है कि इसको फेम चाहिए, फेम लेना है। किससे फेम लूं मैं? अपरिचित कौन है तू भाई, तेरे से फेम लूं मैं? कितना फेम देगा तू मुझे?
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं thugesh वर्सेस bebika के बारे में। तो bebika thugesh के अगेंस्ट एक स्टोरी अपलोड की, जहां गाइस शायद आप लोगों को bebika याद होगी from Bigg Boss OTT season two. She was kind of like the villain of the season and इसलिए उनके अगेंस्ट बहुत सारे रोस्ट वीडियोस भी बनते थे। तो thugesh भी कहीं ना कहीं bebika को रोस्ट किए होंगे एंड शायद से वो क्लिप्स उन तक पहुंच गए होंगे, क्योंकि कल अचानक से bebika thugesh के अगेंस्ट ये वाला रील शेयर की।
ऑनेस्टली जानते हो मैं कौन हूं, मैं क्या काम करता हूं यूट्यूब पे, नाम मालूम है?
हाँ
thugesh, thugesh unfiltered दो चैनल है।
बिल्कुल, thugesh unfiltered मेरा फेवरेट है क्योंकि उसमें तुम्हें पता है ना कि तुम लो एफर्ट कंटेंट बनाते हो।
काय को?
Self aware at its best.
पर्सनल क्यों जा रहे हो भुवन भाई?
एंड इस रील को रिपोस्ट करते हुए उन्होंने ये लिखा लो एफर्ट। और फिर इस रील के कमेंट सेक्शन में सब लोग यही लिख रहे हैं कि भाई bebika को फेम चाहिए, वापस इसको रोस्ट कर दो। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं हनुमान मूवी के बारे में। तो हनुमान मूवी आज रिलीज हो गया है, बट इसके रिलीज होने से पहले ashish chanchlani इसके बारे में बात करते हुए ये ट्वीट किए, if the film HanuMan is genuinely good it will surprise big time at the box office, we all have been dying to see a legit live action Hanuman ji on screen. तो उनका तो प्रेडिक्शन है भाई कि अगर तो ये मूवी अच्छा हुआ तब ये बॉक्स ऑफिस को फाड़ देगा। क्या आपने ये मूवी अभी तक देख लिया तो अपना रिव्यू जरूर कमेंट सेक्शन में दे देना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं द मूवी अन्नपूर्णी के बारे में। तो मूवी अन्नपूर्णी कुछ लोगों को बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लमेटिक लगा एंड इसलिए उनके अगेंस्ट कंप्लेंट फाइल कर दिया गया। जहां गाइस इस मूवी में कुछ ऐसे सीन्स थे जिसको देखकर लोग बिल्कुल भी खुश नहीं थे एंड सोशल मीडिया आउटरीच चालू हो गया कि भाई ये लोग हिंदू सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहे हैं। ये आउटरीच इतना ज्यादा बढ़ गया कि ये सोशल मीडिया तक नहीं रहा, इनके अगेंस्ट कंप्लेंट भी फाइल हो गया भाई। जिसके बाद जी स्टूडियोज के तरफ से भी एक अपॉलोजी लेटर आया जहां पर वो बोले कि हमारा ऐसा कभी भी कोई भी इंटेंशन नहीं था to hurt Hindu sentiments, but इस चीज के लिए वो अपोलोजाइज कर रहे हैं एंड वो नेटफ्लिक्स को बोल दिए to take down the movie. And फिर एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ गाइस, नेटफ्लिक्स प्लेटफॉर्म इस मूवी को टेक डाउन कर दिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं shah rukh khan के बारे में। तो shah rukh khan उन लोगों को रिप्लाई दिए जिन लोगों को लग रहा था कि उनका करियर खत्म हो गया है। जहां गाइस shah rukh khan को सीएनएन news 18 की तरफ से Indian of the year award मिला and while accepting this account उन्होंने कुछ लोगों को रिप्लाई दिया जो लोग सोच रहे थे कि भाई उनका करियर खत्म हो गया है। वो बोले कि लास्ट फोर फाइव इयर्स में उनके एंड उनके फैमिली का काफी अप्स एंड डाउन हुआ है एंड उनके most of the films flop हो रहे थे। तभी बहुत सारे एनालिस्ट बोलने लगे थे कि भाई इनका करियर खत्म हो गया है और कुछ इडियट्स भी सेम चीज बोलने लगे थे। एक्चुअली सेम ही चीज है, एनालिस्ट एंड इडियट्स। बट यार ये सब चीजें कभी मेरे को बॉदर नहीं किए। सही में यार जो भी ऐसा सोच रहे थे उन सभी लोगों को उन्होंने रॉन्ग प्रूफ कर दिया, क्योंकि 2023 उनका करियर का बेस्ट ईयर रहा। वो जवान, पठान एंड डंकी तीनों मूवीज दिए। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं पुष्पा टू वर्सेस सिंघम अगेन के बारे में। तो गाइस बोला जा रहा है कि पुष्पा टू और सिंघम अगेन के बीच में एक भयंकर क्लैश होने वाला है, जहां अपेरेंटली कुछ ऐसे रूमर्स आ रहे थे कि पुष्पा टू पोस्टपोन हो सकता है, बट तरण आदर्श ट्वीट करके बोले कि पुष्पा टू पोस्टपोन नहीं होगा, अगस्त फिफ्टींथ को ही रिलीज होगा एंड उसके साथ साथ सिंघम अगेन भी रिलीज होगा, तो भयंकर क्लैश होगा भाई। सो आप लोग भी मेरे को कमेंट्स में बताओ यार कि आप कौन सा मूवी पहले देखना प्रेफर करोगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं uk07 rider के बारे में। तो uk07 rider Bigg Boss को फाइनल रिप्लाई देने वाले हैं, जहां वो अपना डिस ट्रैक अनाउंस कर दिया, मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया हुआ है, बट वो अपने डिस ट्रैक में क्या क्या चीजों के बारे में बात करने वाले हैं आप खुद सुन लीजिए।
जो इतनी भी चीज़ें बिग बॉस के घर के अंदर हुई ना, you know, उनका एक पूरा सम अप वीडियो प्रिपेयर करा हम लोगों ने। ये गाना मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्रो सेना ने उस टाइम जितनी भी चीज़ें सही, you know, वो जोकर वाले सीन को लेकर के, वो ट्रोलिंग को लेकर के, आप लोगों ने मेरा वो स्टैंड उस टाइम पे लिया। And the thing is guys, इस म्यूजिक वीडियो के ड्रॉप के बाद हम लोग ना बिग बॉस को एक फाइनल रिप्लाई दे देंगे।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले मनोज दे के बारे में। तो मनोज दे इस चीज से बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए। वेल उनका एक काम बहुत टाइम से अटका हुआ और इस चीज के बारे में बात करते हुए वो ये कहे।
तो पिछले साल मैं देखा कि पिछले साल से बहुत सारे youtuber ने अपना घर का काम शुरू किया था।
मैंने भी 2023 में ही शुरू किया था, है ना, पिछला साल। फुकरा इंसान हो गया आपका, thugesh हो गया, ये लोग जितना है सबको एक साथ शुरू किया था। उसके बाद क्या हुआ कि सबका घर बन के देख रहा हूँ तैयार हो गया, सबका होम टूर भी आ गया, और आपके भाई का घर ही नहीं बन रहा। कैसा जो मिस्त्री है मेरे यहाँ का पता नहीं, पैसा दे दे के थक गए, डेढ़ साल होने चला, अभी तक घर ही कंप्लीट नहीं हो रहा। परेशान हो गए भाई। अब तो एक तो अभी यूट्यूब का अर्निंग वगैरह डाउन हो गया है, फिर भी पैसा भरना पड़ रहा है और घर बन भी नहीं रहा है। जल्दी से बने तो जान बचे, बन ही नहीं रहा। मेरा भी शौक है होम टूर डालने का, न्यू हाउस टूर।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं अमित भड़ाना के बारे में। तो अमित भड़ाना की तरफ से एक बड़ा सरप्राइज आने वाला है। वो कल ये स्टोरी अपलोड किए थे परसों यानी थर्टीन सुबह को 11 बजे सरप्राइज। फिर वो क्लैरिफाई करते हुए बोले कॉमेडी वीडियो नहीं है, वो भी आएगी बट उससे पहले अभी नहीं बताऊंगा, परसों बताऊंगा। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं shraddha kapoor के बारे में। तो shraddha kapoor ये youtuber को थोड़ा सा ट्रोल कर दी। वेल shraddha kapoor ऐसे ही अपना एक नॉर्मल पोस्ट की थी विद द कैप्शन सीए या लॉयर बन जाऊं क्या, जिस पर ग्लोकस ये कमेंट कर दिए थे सीए बन जाओ मैम, आपके लिए मेरा प्यार का हिसाब अच्छे से कर पाओगी। जिस पर वो रिप्लाई कर दी प्यार बेहिसाब होना चाहिए वरना काय का प्यार। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले माइक्रोसॉफ्ट एंड एप्पल के बारे में। तो माइक्रोसॉफ्ट एप्पल को क्रॉस कर लिए and they have become the most valuable company. जहां गाइस जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो माइक्रोसॉफ्ट एप्पल के मार्केट कैप को क्रॉस कर लिए। Currently they are at 2.871 trillion and Apple number 2 में आ गए विद 2.87 ट्रिलियन। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक आदमी के बारे में जिनको 38 लाख ऐसे ही गलती से मिल गया। तो गाइस ये स्टोरी है ऑफ अ मैन जो कि अपने घर को ऐसे ही रेनोवेट करवा रहे थे एंड रेनोवेट करवाते करवाते उनको अपने घर के दीवार में कंटेनर्स मिले एंड उन कंटेनर्स के अंदर 38 लाख रुपीस छुपे हुए थे। अब ऑफ कोर्स ये देखते ही उनको लगा होगा भाई पैसा ही पैसा होगा, बट then जब वो ये नोट्स को लेकर बैंक में लेकर गए उनको इन्फॉर्म कर दिया गया भाई ये तो पुराना नोट है 2002 से पहले का, ये तो अब नहीं चलेगा यार। और फिर उनके बहुत सारे सपने टूट गए। सो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अभिषेक मुखिया को मिल चुका उनका सिल्वर प्ले बटन एंड जोविन सिंह को भी मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to both of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले एक बेल्जियन youtuber के बारे में जिनको एक प्रैंक की वजह से अरेस्ट कर लिया गया। Now guys ये youtuber ने बहुत ही डिस्गस्टिंग प्रैंक किया था ऑन अ ट्रेन, जहां पर वो एक आदमी के ऊपर जाकर एक पूप का पूरा बकेट फेंक दिए। इट्स रियली डिस्गस्टिंग यार, एंड ऑफ कोर्स वो डिजर्व करते थे अरेस्ट होना। एनीवेज चलिए फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले एक बहुत बड़े फंड के बारे में टू सपोर्ट कंटेंट क्रिएटर्स। जहां गाइस दुबई के जो रूलर है शेख मोहम्मद बिन रशीद, उन्होंने अनाउंस किया एक fund of 339 crore to support content creators. Basically एक समिट ऑर्गेनाइज किया गया था जहां पर 95 कंट्रीज से 3000 क्रिएटर्स को बुलाया गया था एंड उस समिट में उनके तरफ से ये प्रॉमिस किया गया था। भाई साहब होपिंग कि भाई इंडिया में भी ऐसा कुछ फंड अनाउंस हो और हम लोग का भी थोड़ा सा कमाई हो जाए यार। बट एनीवेज चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो यस सपोर्ट करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.